नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr Lalit Kumar Gangele और अपने चैनल के एक और वीडियो में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, आज का जो वीडियो है उसका शीर्षक है amenorrhea in young girls. अब आप में से ज़्यादातर लोग जो मुझे रेगुलरली फॉलो करते हैं और मेरे सब्सक्राइबर हैं या सब्सक्राइबर नहीं भी हैं तो रेगुलरली मेरे वीडियो देखते हैं और मेरे चैनल के बारे में जानते हैं। आपको, आप में से ज़्यादातर लोग ये अच्छे से जानते हैं कि मैं ऑलरेडी पीसीओडी के ऊपर एक वीडियो बना चुका हूँ। उसका भी लिंक मैं ऊपर कार्ड में दे दूँगा, आप उसको भी जाकर देखिए। और फिर आप में से जिनको ये पता है कि ऑलरेडी पीसीओडी पे एक वीडियो बना हुआ है, तो आप लोग ये बोलेंगे कि यार ये क्या बात हुई, आप मतलब बार-बार एक ही टॉपिक पे वीडियो क्यों बना रहे हो। तो पीसीओडी जो है उसके अंदर भी amenorrhea होता है, पर आज हम बात करेंगे amenorrhea in young girls की, जो कि है फंक्शनल amenorrhea. आप समझिए मेरी बात मैं क्या कहना चाहता हूँ। इसको अपन प्राइमरी amenorrhea भी बोल सकते हैं, क्योंकि the amenorrhoea due to the PCOD या पीसीओएस मतलब पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिजीज या फिर पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम के कारण जो amenorrhea होता है, that is the secondary amenorrhoea. What is secondary amenorrhoea? Amenorrhoea due to any identifiable cause, मतलब किसी भी एक कारण है अपने पास और जिस कारण को हम श्रेय दे सकते हैं कि हाँ यार इस कारण के कारण amenorrhea है, तो that is known as the secondary amenorrhoea, मतलब सेकेंडरी टू एनी कॉज। और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं प्राइमरी amenorrhea की। So there is the difference between the primary and secondary amenorrhoea, क्योंकि मेरी स्टडी में भी नहीं और जगत में जितनी स्टडीज हुई हैं उनके अंदर ये पाया गया है कि 100% में से सिर्फ 20% गर्ल्स के अंदर सेकेंडरी amenorrhea होता है, मतलब उनके amenorrhea के पीछे कोई भी आइडेंटिफिएबल कॉज होता है, पर 80% गर्ल्स के अंदर सिर्फ फंक्शनल amenorrhea होता है। What is functional amenorrhoea? Functional amenorrhoea का मतलब है प्राइमरी amenorrhea या फिर ऐसा amenorrhea जिसके अंदर मेंसेस बंद हो जाता है विदाउट एनी डिमॉन्स्ट्रेबल कॉज, तो that is known as the functional amenorrhoea या प्राइमरी amenorrhea. और वहीं पे कोई पैथोलॉजी जनरेट हुई, जैसे कि पॉलीसिस्टिक, मतलब सिस्ट के अंदर, ओवरी के अंदर बहुत सारे मल्टीपल सिस्ट हो गए और उस पैथोलॉजी के कारण amenorrhea हो रहा है, तो that is known as the structural amenorrhoea या फिर उसको हम बोलते हैं सेकेंडरी amenorrhea. तो this is the basic difference between the primary amenorrhoea and secondary amenorrhoea, and this video is exclusively regarding the primary amenorrhoea, मतलब यंग गर्ल्स के अंदर मेंसेस ना आने की समस्या, जिसके अंदर उनकी यूएसजी में उनकी ओवरी, उनका यूटेरस, उनका हार्मोनल प्रोफाइल सब कुछ नॉर्मल निकलता है, पर आप लोग अगर आम दर्शक हैं तो आप भी ये बात अच्छी तरह जानते हैं, और अगर आप लोगों में से ज़्यादातर डॉक्टर्स ये वीडियो देख रहे हैं तो आप भी बहुत अच्छे से ये जान रहे हैं कि ऐसे केसेस ज़्यादा हैं जिसके अंदर सारे इन्वेस्टिगेशन इन बच्चियों के नॉर्मल होते हैं। अब अपन बात करते हैं कि ये amenorrhea in young girls के अंदर एज का रेंज क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, इसका जो रेंज होता है that may range from the girl जिसने अभी एक साल डेढ़ साल के अंदर ही मेंसेस आना जिसके स्टार्ट हुए हैं, ये वहाँ से लेके 30 से 35 साल की उम्र तक की महिलाओं तक ये जो है प्राइमरी amenorrhea या फिर amenorrhea in young girls की जो एज है उसका ये रेंज होता है। सिम्टम क्या होते हैं? सिम्टम में बड़ा सिंपल है, देखिए सिम्टम को समझना कठिन नहीं, क्योंकि भाई सिम्टम में amenorrhea की बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली amenorrhea होगा, मतलब इनका मेंसेस आना बंद हो जाता है। उसके अंदर भी बहुत वेरिएशन होते हैं, कई के अंदर एक एक डेढ़ डेढ़ महीने का गैप होता है, और जो सीवियर पेशेंट होती हैं प्राइमरी amenorrhea की, उनके अंदर जो गैप है वो दो से तीन महीने का भी देखा गया है, इनफैक्ट और ज़्यादा भी गैप देखा गया है, है ना। इन्वेस्टिगेशन, बस इसका इन्वेस्टिगेशन में सारी रिपोर्ट नॉर्मल आना ही ये साइन है कि ये प्राइमरी amenorrhea, क्योंकि आप इन्वेस्टिगेट करेंगे, आप यूएसजी करेंगे, हार्मोनल प्रोफाइल, दंद फंद था फलाना ढिमका, वो सब नॉर्मल निकलेगा। अब ये वीडियो हम क्यों बना रहे हैं, क्योंकि होम्योपैथी के अंदर तो amenorrhea की मेडिसिन मैं ऑलरेडी पीसीओडी में बता चुका हूँ, पर दोस्तों वो जो पीसीओडी में जो मेडिसिन मैंने बताई थी, those are the medicine for the treatment of the polycystic ovarian disease associated with amenorrhea, ठीक है ना। पर यहाँ पे अगर आप गौर से मेडिसिन को देखेंगे, और अच्छा अब मेडिसिन पे आने के पहले सबसे पहले समझते हैं कितना बड़ा प्रॉब्लम है। दोस्तों ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। आज की तारीख में बच्चियों को पीरियड नॉर्मल एस्टेब्लिश होने में तकलीफ हो रही है। आप में से ज़्यादातर दर्शक अगर ये वीडियो देख रहे हैं या देखेंगे तो आप ये बात जानते हैं। उनका पीरियड बराबर नहीं आता, जैसे ही उनका 11-12 साल में पीरियड आना शुरू हुआ उनका पीरियड फिर डिले होने लगता है। पता चला साल में दो बार आया, साल में तीन बार भी नहीं आया, साल में एक ही बार आया, फिर कम से कम एक डेढ़ साल का गैप आया। और जो as far as the amenorrhoea in young girls is concerned, मैं समझता हूँ और आप लोग भी ये बात जानते हैं कि ये समाज में फैली हुई बहुत ज़्यादा वाइड स्प्रेड प्रॉब्लम है, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि हम लोगों के घर की बच्चियां, हमारी बेटियां, हमारी बहनें और मतलब समाज में रहने वाली या ज़्यादातर यंग गर्ल्स जो हैं वो इससे सफ़र कर रही हैं, है ना। और यही कारण था कि अपार्ट फ्रॉम द पीसीओडी पे एक वीडियो बनाने के बाद मुझे बनाना पड़ा, क्योंकि पीसीओडी का जो लाइन ऑफ ट्रीटमेंट होता है in the amenorrhoea वो एकदम अलग है, और जो लाइन ऑफ ट्रीटमेंट होता है ये amenorrhoea in young girls, specially primary amenorrhoea without any pathology, इसका लाइन ऑफ ट्रीटमेंट बिल्कुल अलग है। तो दोस्तों अब हम सीधे सीधे इसके ट्रीटमेंट के ऊपर आते हैं। देखिए ट्रीटमेंट बड़ा ही सिंपल है। जो दो इम्पॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मेडिसिन है जो पूरी रिपर्टरी के अंदर लिखी है, amenorrhoea specially in the young girls की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे अंडरलाइन कर रहा हूँ यंग गर्ल्स, मतलब ऐसी लड़कियाँ जो जस्ट कुछ समय ही उनको कुछ साल हुए मेंसेस स्टार्ट हुए, उन लड़कियों के अंदर अगर पीरियड की अनियमितता हो, specially in the form of amenorrhoea या फिर डिलेड मेंसेस या स्कैंटी एंड डिलेड मेंसेस, बहुत ज़्यादा महीने कुछ महीने के गैप के बाद आता है फिर भी ढंग से नहीं आता है, तो उसके लिए मैं दवा बता रहा हूँ, ठीक है ना। जो फर्स्ट मेडिसिन है that is the Gossypium. Gossypium, अब ये गॉसिपियम जो मेडिसिन है ये मैं तो यूज़ करता हूँ सिक्स पोटेंसी के अंदर। जनरली इसका आपको बोरिक में मदर टिंचर लिखा हुआ है, तो आप चाहें तो as a mother tincture use कर सकते हैं, दस दस बूंद दिन भर में तीन बार, या अगर आप पोटेंसी में यूज़ करना चाहते हैं तो मैं सिक्स या थर्टी पोटेंसी में गॉसिपियम देता हूँ, चार चार गोली दिन भर में तीन बार। The second medicine, most important medicine, the second most important medicine is Senecio aureus. आप पढ़ेंगे तो उसमें लिखा हुआ है सिनेसियो ऑरियस। तो सिनेसो और सिनेसियो ऑरियस थर्टी पोटेंसी में चार चार गोली दिन भर में तीन बार, है ना। और अगर अब जैसे कि आप जान रहे हैं कि ये दोनों क्लिनिकल मेडिसिन है, गॉसिपियम एंड सिनेसियो ऑरियस, ये क्या बहुत मतलब इनका बहुत ऐसा नहीं है कि इनका ड्रग पिक्चर बहुत बड़ा हो या फिर ये अंडर प्रूवन मेडिसिन है, मतलब इनकी ड्रग प्रूविंग पूरी नहीं हुई, इसके बारे में हमको बहुत थोड़े से सिम्टम मिले तो वो क्लिनिकल सिम्टम है। तो इसलिए अगर किसी भी ट्रीटमेंट के पड़ाव पे आपको लगता है कि यार ये जो है मेडिसिन होल्ड नहीं कर पा रही हैं या बराबर इससे होल्ड नहीं बन रहा है या फिर ये बार बार रिजल्ट्स आते हैं और बार बार पेशेंट छूट के वापस उसी कंडीशन में जा रहा है, in that case as a constitutional and miasmatic covering के लिए जो थर्ड मेडिसिन होगी that will be the pulsatilla 200, है ना। आपको पल्सेटिला 200 देनी है। तो अगर वो स्थिति बन रही है कि अपने गॉसिपियम और सिनेसियो ऑरियस होल्ड नहीं कर पा रही हैं तो आप ये तीनों मेडिसिन चलाएंगे। पर मैं गारंटी दे रहा हूँ कि 70% केसेस के अंदर गॉसिपियम और सिनेसियो से इन बच्चियों को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला था। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो प्राइमरी amenorrhea या फिर amenorrhea in young girls के ऊपर। उम्मीद है आप सबको पसंद आया होगा। इसमें बताई गई मेडिसिन आप ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको कैसे रिजल्ट्स मिले। और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया है, मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना जाए। तो दोस्तों बहुत जल्द अगले वीडियो में मुलाकात होती है, तब तक के लिए नमस्कार।